ओम नमस्कार बंधुओं, आपका फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल kagaz par totke पर। बंधुओं, आज के उपाय में हम आपको एक बेहतरीन उपाय बताने वाले हैं। अक्सर stock market में जो लोग trading करते हैं या इन्वेस्टमेंट करते हैं उनके लिए ये सटीक उपाय है। आखिर होता क्या है, हमारे पास काफ़ी लोग आते हैं कि वो stock market में trading करते हैं, अक्सर उनको नुकसान होता है, प्रॉफिट भी होता है, कभी-कभार प्रॉफिट होता है, मगर अक्सर नुकसान होता है। नुकसान की वजह से क्या होता है, जो भी प्रॉफिट उन्होंने कमाया होता है वो सारा का सारा खत्म हो जाता है धीरे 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 धीरे। अब यही होता है, ज़्यादातर लोग जो हमारे पास आते हैं उनको हमने हमेशा यही सुझाव करा है कि आप जब भी कोई और उपाय करें ना करें, मगर यदि trading कर रहे हैं तो आपको अपने नक्षत्रों के अनुसार उपाय जरूर करना चाहिए, यानी कि अपने नक्षत्र जरूर दिखाने चाहिए। क्या आप उस परिस्थिति में हैं भी अभी कि आपको trading करनी चाहिए इन दिनों में या नहीं करनी चाहिए, या फिर आखिर महीने के किस दिनों में हम trading करें जिससे कि हमको लाभ मिले, या फिर हम ऐसा कौन सा उपाय करें कि जिससे कि हमको अच्छा लाभ मिले। इसके लिए हम आपको बताते हैं कि Telegram एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए अपने फ़ोन पर। इस पर आपको हमारा ग्रुप सर्च करना है जिसका नाम है KagazParTotke। 2200 के आसपास लोग जुड़े हैं, यही ग्रुप ज्वाइन करना है, कोई अन्य फेक ग्रुप ज्वाइन नहीं करना है। इस पर आप जैसे ही आएंगे आपको हमारा मैसेज अवश्य आएगा। देखिए, हम आपको इस उपाय में जो आज बताने वाले हैं, ये उपाय आपको सोमवार को बनाना है। इस यंत्र को, यंत्र चलो आपको हम पहले साथ-साथ दिखा देते हैं, बता देते हैं कि करना क्या है यंत्र बनाते समय। बिल्कुल साधारण सा कागज लेना है और साधारण सी कलम लेनी है आपको, और इसको जैसा हम बताएं बिल्कुल वैसा बनाना है। कुछ अलग से आपको इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। इस बात का भी ध्यान रखना है आपको कि जब आप ये उपाय कर रहे होंगे तो आपको, जैसे कि हमने बताया, इस बात का ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ सोमवार को करना है, किसी भी समय कर सकते हैं। दो कलम का इस्तेमाल करना है, यानी कि दो पेन का इस्तेमाल करना है। जिन जिन लोगों को अक्सर नुकसान होता है उनके लिए ये बेहतरीन है, मगर किस बात का खासा ध्यान रखना है, इस बात का ध्यान रखना है आपको कि अगर आपको सिर्फ नुकसान ही होता है तो फिलहाल आप trading नहीं करेंगे। जी हाँ, फिलहाल आपको trading नहीं करनी है। याद रखिएगा, आपको trading बिल्कुल भी इस समय नहीं करनी है। कितने दिनों तक? पूरे 30 दिनों तक आपको trading नहीं करनी है। तो फिर अब बात आती है कि trading कब शुरू करनी है। इस उपाय को पहले आप इस्तेमाल करेंगे, जैसा बताया जाएगा बिल्कुल वैसा करेंगे। उसके बाद 30 दिन बाद आपको क्या करना है वो हम आपको इसी video में बताएंगे। पहले यंत्र बनाना सीख लीजिएगा।
याद रखिएगा, जैसा बताया गया है बिल्कुल वैसे ही करना है। दो रंगों का इस्तेमाल करना है उपाय करते समय। ये आपको बना लेना है। इसके बाद आपको इस यंत्र को सफ़ेद रंग के कपड़े के अंदर रख के घर के मंदिर में स्थापित करना है और रोज यानी कि सोमवार से ही ओम श्रीं इस मंत्र का जाप करना है। trading से पहले आपको कम से कम इस मंत्र का जाप करना है पांच मालाओं का। trading तो तीस दिनों तक करनी नहीं है, उन तीस दिनों में आपको trading सीखनी भी है, क्योंकि काफ़ी लोग आते हैं बिना सीखे ही trading करने लगते हैं और काफ़ी लोग ऐसा होते हैं जो trading अच्छी खासी सीख लेते हैं, उसके बाद भी उनको नुकसान हो रहा है। तो भी आपको भी हम यही बोलेंगे, trading और सीखिएगा और कम से कम तीस दिनों तक trading नहीं करनी है। हो सके तो साठ दिन का ब्रेक ले लीजिएगा, साठ दिनों तक ना करें। उस बीच सीखते भी रहिएगा और इस उपाय का इस्तेमाल भी करें। जैसा कि बताया गया, घर के मंदिर में रख लें सफ़ेद कपड़े के अंदर इस यंत्र को बनाकर और ओम श्रीम इस मंत्र का जाप करना है नित्य, यानी कि रोज कम से कम पांच मालाएं रोज जपनी है। और फिर उसके बाद जब आप trading शुरू करेंगे तब भी आपको जारी रखना है, पांच मालाएं रोज जपनी है, उसके बाद ही आपको आगे करना है, trading करनी है। ये उपाय करके देखें, लाभ अवश्य मिलेगा। नक्षत्र सटीक बैठ गए इस उपाय के साथ आपके तो निश्चित तौर पे बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। और यदि नक्षत्र नहीं बैठ रहे हैं सटीक आपके, तो आप यही करिएगा जैसे कि हमने बताया, Telegram पर आप हमसे जुड़िएगा, आपको निश्चित तौर पे हम आपको आपके ग्रह नक्षत्र के अनुसार उपाय बताएंगे। यहाँ तक video देखा आपने, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भविष्य में हम आपके लिए ऐसी सेवा करते रहेंगे और आपको अलग अलग उपाय बताते रहेंगे। मंत्र जाप करने का समय कुछ भी है, किसी भी समय आप मंत्र का जाप कर सकते हैं और यंत्र भी किसी भी समय बना सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।